इस easy loan एप्लीकेशन की आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो ये एप्लीकेशन कैसा है, रियल है या फेक एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन पे क्या क्या इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स आते हैं और रियलिटी क्या है, क्या चलता है मतलब इस एप्लीकेशन पे, तो कंप्लीट ओवरव्यू आज आप लोगों को इसी वीडियो में मिल जाएंगे। आप लोग देख सकते हो भर भर के यहाँ पे फाइव स्टार रिव्यूज़ भरे पड़े हैं, लेकिन गाइस इसे देख के आप लोगों को धोखे में मत पड़ना है, इतना भी अच्छा एप्लीकेशन नहीं है। मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसा एप्लीकेशन है। यहाँ पे भी इस एप्लीकेशन के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो, लेकिन ये सारा कुछ चीज़ें भी सही नहीं है। मैं आप लोगों को complete information इस एप्लीकेशन के बारे में देने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने टॉप टेन पॉइंट्स यहाँ पे नोट डाउन करके रखा है, जैसे कि interest rate, processing fee, loan amount, repayment period, आप लोग रिपेमेंट कैसे करोगे, लेट पेमेंट करोगे तो कितना चार्ज देना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट्स eligibility, कस्टमर केयर का रेस्पॉन्स वगैरह, और issues and problems and real और फेक। तो कंप्लीट चीज़ें आप लोगों को बताएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना गाइस, और सपोर्ट करो। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे मैं तो कभी भी आगे ग्रो ही नहीं कर पाऊंगा। तो गाइस शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। इंटरेस्ट रेट से हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइस इंटरेस्ट रेट आप लोगों को हाई ही देना पड़ेगा। यहाँ पे 25% से 35% के अंदर आपको इंटरेस्ट रेट पर देना पड़ेगा, प्लस जीएसटी भी आपको देना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे नहीं देना है, तो 0% प्रोसेसिंग फीस पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। लोन अमाउंट आप लोगों को मिनिमम 2000 से मैक्सिमम 20,000 तक आप लोगों को यहाँ पे लोन मिलेगा, उससे ज़्यादा आप लोगों को लोन नहीं मिलेगा। अभी रिपेमेंट पीरियड गाइस आप लोगों को ये लोग बताते हैं कि तीन महीने से छः महीने के अंदर रिपेमेंट पीरियड मिलेगा, लेकिन आपको रिपेमेंट पीरियड शॉर्ट भी मिल सकता है, ठीक है, जैसे कि एक महीना दो महीना ऐसा भी मिल सकता है। तो देख लेना अपनी जो भी लोन एग्रीमेंट होगा उसे पहले ही ध्यान से पढ़ लेना कि क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशंस है, कितना दिन के लिए आपको लोन मिल रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे रिपेमेंट गाइस इसी एप्लीकेशन पे आप लोग कर सकते हो, यूपीआई से, डेबिट कार्ड से या तो क्रेडिट कार्ड से आप लोग रिपेमेंट कर पाओगे। अगर आप लोग लेट पेमेंट करोगे तो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट आप लोगों को देना पड़ेगा। टू परसेंट से फोर परसेंट के अंदर आप लोगों को एक्स्ट्रा इंटरेस्ट यहाँ पे पे करना पड़ेगा। आपकी अगर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या सही है इसके बारे में बताएं तो आधार कार्ड सही है, पान कार्ड सही है, आपकी बैंक स्टेटमेंट सही है, आपकी एक फोटोग्राफ सही है, ठीक है, और बस इतना ही चीज़ें आपको चाहिए। एलिजिबिलिटी आपकी एज एटीन ईयर्स से ऊपर होना पड़ेगा, आपको इंडिया से ही होना पड़ेगा, तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। कस्टमर केयर का रिस्पॉन्स गाइस इतना भी फास्ट नहीं है, स्लो रिस्पॉन्स आप लोगों को मिलता है। आप लोगों को इसी एप्लीकेशन पे कस्टमर केयर का डिटेल्स मिल जाएंगे, कस्टमर केयर का नंबर भी आप लोगों को इसी एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे, तो आप लोग कस्टमर केयर के साथ मतलब कांटेक्ट कर सकते हो। एप्लीकेशन सेफ है गाइस, क्योंकि ये लोग बताते हैं कि ये एनबीएफसी के साथ रजिस्टर्ड है, या यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो एनबीएफसी के साथ ये लोग रजिस्टर्ड है, तो हम लोग सेफ भी कंसिडर कर सकते हैं एप्लीकेशन को। लेकिन फिर भी गाइस इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स इस एप्लीकेशन पे भी आते हैं। अभी रियल है या फेक बताने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या इश्यूज आता है। पहले तो गाइस इंस्टेंट रिजेक्शन मिलता है। लोग यहाँ पे अपना केवाईसी कंप्लीट करते हैं, उसके बाद लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो डायरेक्ट रिजेक्शन मिलता है। कुछ कुछ लोगों को यहाँ पे लोन अप्रूव हो जाता है, लेकिन उन लोगों की अकाउंट पे पैसा नहीं आता है। यहाँ पे फाइव स्टार रिव्यूज़ तो भर भर के पड़े हैं, लेकिन कुछ लोगों ने वन स्टार रिव्यूज़ भी किया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, इस बंदे को लोन तो अप्रूव हो गया था, लेकिन उसके अकाउंट पे कोई भी पैसा नहीं आया। बाद में इस एप्लीकेशन की जो भी लोन रिकवरी एजेंट्स है, वो लोग कॉल करके मैसेज करके इस भाई को परेशान कर रहे हैं। तो ऐसा ही प्रॉब्लम्स आते हैं, लोगों को रिपेमेंट पे भी इश्यूज आता है, लोगों को मतलब कुछ कुछ लोगों के साथ कुछ गलत भी इस एप्लीकेशन पे हुआ है। तो रिक्स एप्लीकेशन है गाइस, आप लोग अभी अगर अप्लाई करना चाहते हो गाइस तो अपने रिस्क पे करना, और लोन मिलने का चांसेस भी फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है। इतना भी अच्छा एप्लीकेशन नहीं है। यहाँ पे जैसे फाइव स्टार रिव्यूज़ है ना गाइस, तो ये सारी रिव्यूज़ एक्चुअल रिव्यूज़ नहीं है, बहुत सारा फेक रिव्यूज़ भी इस एप्लीकेशन पे फ़िलहाल के टाइम पे आ गया है। तो अपने रिस्क पे करना, अपना रिसर्च कर लेना। अगर लोन के लिए अप्लाई करते हो तो terms and conditions, loan agreement जो भी होता है ध्यान से देख लेना और पढ़ लेना, उसके बाद ही अप्लाई करना। और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने से पहले अपनी मोबाइल से जो भी प्राइमरी आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है ना, उसे डिलीट कर लेना ताकि आप लोग सेफ रहो, ठीक है। आप लोग क्या सोचते हो easy loan एप्लीकेशन के बारे में, कैसा एप्लीकेशन है, रियल है या फेक है, इसके बारे में कमेंट पे मुझे ज़रूर बताना। अगर आपकी कोई एक्सपीरियंस है उसके बारे में भी कमेंट पे बताना। आज की वीडियो में इतना ही था गाइस, फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए bye bye guys, love you guys.